A very good morning to all of you. I am Doctor Ranjeeta and you all are welcome to StudyIQ. आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास 12 केमिस्ट्री NCERT के चैप्टर नंबर 3 से लेके 5 तक। तो ये क्लास 12 का NCERT हम पढ़ रहे हैं, तो इसमें हम 3 चैप्टर्स के बारे में पढ़ेंगे, electrochemistry, chemical kinetics and surface chemistry. तो इन चैप्टर से हम लोग सिर्फ उन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट हैं। So let's start. अगर आपका कोई स्पेसिफिक सवाल है तो आप मुझे इस ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं। अ, इस ईमेल एड्रेस पर आप मुझे मेल कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम लिंक है और ये मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी जिनको आप रिवीजन पर्पज़ के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मेरी, अ, पूरी NCERT सीरीज़ को देखना तो उन सब के लिंक्स भी इसी टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिए गए हैं। जैसा कि इस चैप्टर का नाम है, अ, इसमें हम 3 चैप्टर्स पढ़ने जा रहे हैं, electrochemistry, chemical kinetics and surface chemistry. तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की बात अगर हम करते हैं तो इस वाले टॉपिक से हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स क्या होते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे वोल्टाइक सेल, जिसको गैल्वेनिक सेल भी बोलते हैं, वो क्या होता है। तो ये जो इल-, अ, गैल्वेनिक सेल जिसको हम बोलते हैं या वोल्टाइक सेल बोलते हैं, उसका मतलब होता है कि ऐसा कुछ हम, अ, सिस्टम बना देते हैं जिसमें कि क्या होता है, केमिकल एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। और उसमें एक्चुअली हो क्या रहा है, उसमें एक रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है। रिडॉक्स रिएक्शन क्या होती है ये आप अब अच्छे तरीके से समझ चुके हैं। रिडॉक्स रिएक्शन वो रिएक्शन है जिसमें ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन एक ही रिएक्शन में साथ-साथ चल रही है। तो वोल्टाइक सेल या गैल्वेनिक सेल वो ऐसा कंपोनेंट है, वो ऐसा सिस्टम होता है जिसके अंदर रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है, जिससे कि हम केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और उस एनर्जी को फिर हम अपने अलग-अलग तरीके के पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर हम बात करेंगे इसमें, अगर हम डेफिनेशन देखते हैं तो cell, cell that converts the chemical energy liberated during, किस में निकल रही है, रिडॉक्स रिएक्शन में, उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, उसे हम वोल्टाइक सेल कहते हैं। एग्जाम्पल है उसका Daniell cell. In galvanic cell जो क्या हो रहा होता है, आधे सेल के अंदर ऑक्सीडेशन हो रही है और आधे सेल के अंदर रिडक्शन होती है। ऑक्सीडेशन क्या होती है और रिडक्शन क्या होती है, in terms of oxygen and hydrogen भी हम जानते हैं, in terms of electron gain and electron loss भी हम अच्छे तरीके से जानते हैं। जो लोगों को रिडॉक्स रिएक्शन के बारे में कोई कंफ्यूजन है तो वो चैप्टर नंबर 7 और 8 जो है क्लास 12 केमिस्ट्री का, इससे पहले वाला जो चैप्टर था, आप उसको ज़रूर जाके देख लेना कि रिडॉक्स रिएक्शन क्या होती है, एक्चुअल में रिडॉक्स रिएक्शन के क्या मायने होते हैं। तो, अ, यस, तो अगर एक हम गैल्वेनिक सेल की बात करते हैं तो इसमें एक एनोड होता है और एक कैथोड होता है। तो एनोड के ऊपर जो है ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है और कैथोड के ऊपर रिडक्शन रिएक्शन हो रही है। तो इसी चार्ट से आपके कुछ सवाल बनते हैं, इसी स्लाइड से, जो आपके एग्जाम में पॉसिबल क्वेश्चंस हो सकते हैं। आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो गैल्वेनिक सेल है उसके अंदर क्या हो रहा है। गैल्वेनिक सेल में आपको एक स्टेटमेंट मिल सकता है कि उसके अंदर रिडॉक्स रिएक्शन हो रहा है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, उसके अंदर रिडॉक्स रिएक्शन हो रहा है, यस।
एनोड के ऊपर क्या हो रहा है, एनोड के ऊपर ऑक्सीडेशन हो रहा है, कैथोड के ऊपर क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो इस तरीके का कोई भी स्टेटमेंट अगर आपको वोल्टाइक सेल के बारे में मिलता है तो वो एक सत्य स्टेटमेंट होगा, वो एक ठीक स्टेटमेंट होगा, आपको उसमें से पहचानना हो सकता है। तो इस तरीके से इसमें से, इस स्लाइड में से कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगर बात करें, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आ रहा है, अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो होता है, अगर ऐसा कोई स्टेटमेंट मिले आपको कि इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है सेल के अंदर वही जो है हमारा करंट का फ्लो होगा, तो वो गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो जो होगा उसका ऑपोजिट होता है इलेक्ट्रिक करंट का flow. This fact also you have to understand and remember, आपको ये याद रखना पड़ेगा। तो ये तीन चार हमने इस वाले स्टेटमेंट में इतने छोटे से पैराग्राफ में देख लिए। एक तो देख लिया हमारा फोटोवोल्टाइक सेल में हो क्या रहा है, केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो रहा है। साथ में क्या हो रहा है, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर रिडॉक्स रिएक्शन टेक प्लेस कर रही है। रिडॉक्स रिएक्शन में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रही है एनोड के ऊपर और रिडक्शन हो रही है कैथोड के ऊपर। और जो direction of flow of current होगा वो opposite to the direction of flow of electron होगा हमेशा। ये हमारा गैल्वेनिक सेल में हो रहा है। तो दीज, ये सारे के सारे फैक्ट्स आपके एग्जाम के स्टेटमेंट्स बन सकते हैं। फिर हम बात करते हैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल क्या है। इलेक्ट्रोलिटिक सेल में क्या हो रहा है, device for using electrical energy for non spontaneous chemical reaction जो होते हैं, जो केमिकल रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है, लगातार नहीं हो रहे, उन केमिकल रिएक्शंस के अंदर इलेक्ट्रोलिटिक सेल का यूज किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं जो कि एक डे टू डे हमारी लाइफ से जुड़ा हुआ सवाल है, बैटरीज के बारे में। तो बैटरीज क्या होती हैं हम ये बात कर लेते हैं। तो जो बैटरीज या सेल जिसको कहते हैं वो क्या है, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का सोर्स है। किस तरीके के सेल हैं, अभी हमने गैल्वेनिक सेल की बात की। गैल्वेनिक सेल में हम जानते हैं एक कैथोड है एक एनोड है। तो बैटरी क्या है, बैटरी एक सोर्स है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का गैल्वेनिक सेल में, जहाँ पे क्या कर रहे हैं, केमिकल एनर्जी को हमने रिडॉक्स रिएक्शन जो हो रही थी उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में हमने चेंज कर दिया है। और इसका पर्पस हम क्या यूज़ करते हैं, इसका पर्पस सेल कहाँ यूज़ होता है, सेल वहाँ पे यूज़ होता है हम जहाँ पे डायरेक्ट सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं दे सकते। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि मान लीजिए आपको अपनी मोटर गाड़ी को लेकर जाना है, उसके अंदर आप वायर के अंदर कनेक्ट करके तो नहीं रख सकते उसको हमेशा बिजली की तारों से, तो वो क्या है, सेल का यूज़ होगा। मोबाइल फ़ोन है, हर टाइम आप उसको अपनी चार्जर में लगा के नहीं रख सकते, तो वहाँ पे बैटरी का यूज़ होगा। टॉर्च हो गया, खिलौने हो गए आपके, वो हो गया आपका कैलकुलेटर हो गया, ये सारी चीज़ों में क्या हो रहा है, इन सारी चीज़ों में बैटरी का यूज़ हो रहा है। तो बैटरीज कितने तरीके की होती हैं, ये सवाल है आपका, पॉसिबल क्वेश्चन ये हो सकता है। तो बैटरीज दो तरीके की हैं, प्राइमरी बैटरीज और सेकेंडरी बैटरीज। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है? प्राइमरी बैटरीज वो होती हैं, आपको समझ लीजिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। प्राइमरी बैटरीज वो हैं जिन्होंने जो फ्यूल उसके अंदर प्रेजेंट था, जो कुछ उसके अंदर रिएक्शन होना था केमिकल रिएक्शन, वो जो केमिकल है एक ही बार में एग्जॉस्ट हो जाता है। जैसे ही वो रिएक्शन कंप्लीट होता है वो केमिकल धीरे धीरे जैसे ही वो रिएक्शन कंप्लीट होता जाता है वो केमिकल जैसे जैसे खत्म होता जाता है, जब पूरा खत्म हो जाता है तो बैटरी ड्राई सेल जो होता है एग्जॉस्ट हो जाएगा, उसको हम रीयूज नहीं कर सकते। जैसे कि हमारे सिंपल सेल होते हैं जो हमारी वॉल क्लॉक में डला होता है, खिलौनों में डले होते हैं, वो वाले सेल्स जिनको हमें थोड़े दिन के बाद निकाल के फेंकना पड़ता है, वो वाले सेल होते हैं प्राइमरी बैटरीज। अब सेकेंडरी बैटरीज कैसी होती हैं? सेकेंडरी बैटरीज वो होती हैं, सेकेंडरी बैटरीज क्या हैं? सेकेंडरी बैटरीज वो बैटरीज हैं जिसके अंदर हमें रिचार्ज करने की ज़रूरत पड़ेगी, वो बैटरीज को बार बार यूज़ किया जा सकता है, वो है हमारी सेकेंडरी बैटरीज। ओके, हम्म, तो सेकेंडरी बैटरीज हमारी कहाँ कहाँ पे यूज़ हो रही हैं, उनको हम बार बार यूज़ कर सकते हैं। तो कहाँ यूज़ हो रही हैं? सेकेंडरी बैटरीज यूज़ होती हैं हमारी कारों में, हमारे मोबाइल फ़ोन्स में, उन सब जगहों पर सेकेंडरी बैटरीज का यूज़ हो रहा है। लैपटॉप्स में हमारे, जिस सिस्टम पे बैठ के आप मुझे देख रहे होंगे, लैपटॉप होगा मोस्टली, किसी के पास फ़ोन होगा, किसी के पास डेस्कटॉप भी हो सकता है। तो लैपटॉप में जो है सेकेंडरी बैटरी है, बार बार रिचार्ज हो जाती है। उसके अंदर क्या होगा, लेड स्टोरेज बैटरीज हो सकती हैं वो, या ऑटोमोबाइल वाली बैटरीज हो सकती है, इन्वर्टर्स वाली बैटरीज हो सकती है, निकल कैडमियम सेल्स हो सकते हैं। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं सेकेंडरी बैटरीज के। तो बैटरीज का यूज़ कहाँ पे किया जाता है, पहले तो आप ये समझ गए। और बैटरीज दो तरीके की हो सकती हैं, जिनको बार बार रिचार्ज कर सकते हैं, दूसरी जिनको हम रिचार्ज नहीं कर सकते हैं, राइट। फिर हम बात करते हैं एक और चीज़ की जो है फ्यूल सेल। अब फ्यूल सेल क्या चीज़ होती है? फ्यूल सेल जो होता है एक इस तरीके का सेल है जिसके अंदर फ्यूल डाला गया है। वो फ्यूल जो है वो अपनी रिएक्शन करेगा और वो सीधा कन्वर्ट करेगा अपनी उस रिएक्शन को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो वो उसको हम फ्यूल सेल कहते हैं। तो गैल्वेनिक सेल जो होते हैं, अगर हम उनको बात करते हैं तो galvanic cell are design, design to convert the chemical energy जो होती है, uh, को उसका जो कंबशन होता है केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो जो केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है directly, directly into electrical energy, उनके अंदर उनको हम फ्यूल सेल कहते हैं। फ्यूल सेल क्या होता है, जिसमें एक फ्यूल होता है, जो फ्यूल अपनी केमिकल रिएक्शन करेगा, जो भी रिएक्शन वो करता है उससे डायरेक्टली कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो उसे फ्यूल कहा जाता है, फ्यूल सेल कहा जाता है। फ्यूल सेल क्यों बोल रहे हैं उसके अंदर? क्योंकि उसके अंदर हाइड्रोजन या ऑक्सीजन, मीथेन, मेथनॉल कुछ भी ऐसा कंपाउंड होगा जिसकी एनर्जी को यूज़ किया जाएगा कन्वर्जन के लिए, वो एनर्जी वो फ्यूल होगा, वो एक तरीके का ईंधन है जिसकी एनर्जी यूज़ की जाएगी और उसी एनर्जी को कन्वर्ट किया जाएगा किसमें, उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल फ्यूल सेल्स होते हैं वो क्या यूज़ करते हैं, hydrogen and oxygen. Hydrogen और ऑक्सीजन की एनर्जी को यूज़ करते हैं। ये जो सेल्स होते हैं ये रन करते हैं continuously as long as the reactants are supplied. मतलब क्या है, जब तक वो फ्यूल प्रेजेंट रहेगा तब तक ये सेल्स काम करते रहेंगे।
फ्यूल सेल्स जो होते हैं, जो खास बात क्या है, फ्यूल सेल की एफिशिएंसी कितनी होती है, 70% तक उनकी एफिशिएंसी होती है। अगर हम कंपेयर करते हैं थर्मल पावर प्लांट्स में, तो थर्मल पावर प्लांट्स में क्या होता है, थर्मल पावर प्लांट्स की एफिशिएंसी कितनी है, ओनली 40%, और फ्यूल सेल की एफिशिएंसी कितनी है, 70%। तो उनकी एफिशिएंसी अगर लेवल पे अगर आप बात करते हो तो एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए फ्यूल सेल्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो ये जो सेल्स हैं वो कहाँ पे यूज़ हो रहे हैं, ऑटोमोबाइल्स में यूज़ हो रहे हैं एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे। Fuel cells are the pollution free and a potential future alternative to fossil fuel. अगर हम फॉसिल फ्यूल की बात करते हैं तो फॉसिल फ्यूल की क्या ड्रॉबैक होती है? फॉसिल फ्यूल की सबसे बड़ी ड्रॉबैक होती है कि वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट करता है। बट फ्यूल सेल में क्या हो रहा है, जो, अ, अगर ऑक्सीजन और hydrogen as a fuel use हो रहा है तो वो पॉल्यूटेंट क्रिएट नहीं कर रहा। पॉल्यूटेंट किस तरीके के, जो इनकम्प्लीट बर्निंग ऑफ हाइड्रोकार्बन्स की वजह से प्रोड्यूस होते हैं, sulphur dioxide, carbon monoxide, carbon dioxide, इस तरीके के फ्यूल को, इस तरीके के रेजिड्यूज़ को फ्यूल सेल जो है वो प्रोड्यूस नहीं करेगा। तो फ्यूल सेल की वर्किंग आप समझ सकते हैं, उसके अंदर एक फ्यूल होगा जिसका यूटिलाइजेशन होगा केमिकल से इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्जन के लिए, राइट। फिर हम नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं, उसमें हम पढ़ने जा रहे हैं सरफेस केमिस्ट्री के बारे में। तो सरफेस केमिस्ट्री में वैसे तो काफ़ी कुछ दिया गया था, बहुत डिटेल दिया गया था, बट हमने इसमें से सिर्फ वही टॉपिक को पिक किया है जिसमें कि हम को लग रहा है, मुझे लग रहा है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन हो सकता है as long as GS part is concern, ठीक है। तो पहला टॉपिक जो हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं वो है एड्सॉर्प्शन का। जो पहला टॉपिक हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं वो है एड्सॉर्प्शन। तो एड्सॉर्प्शन क्या होता है? एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दो तरीके के फिनोमिनाज होते हैं, एब्जॉर्ब करना और एड्सॉर्ब करना। तो एड्सॉर्प्शन क्या है? एड्सॉर्प्शन है कि कोई भी चीज़ वो सरफेस फिनोमिना है। अगर मान लीजिए ये वाला, इसको देखिए आप, एड्सॉर्प्शन इसमें हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, एक ये मॉलिक्यूल है, इसके सरफेस पे देखिए चारों तरफ दूसरे छोटे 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 मॉलिक्यूल्स आके चिपक गए हैं। तो ये सरफेस फिनोमिना है, एक मॉलिक्यूल के ऊपर बहुत सारे छोटे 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 मॉलिक्यूल्स अगर आके उसकी सरफेस के ऊपर चिपक जाते हैं तो उसे एड्सॉर्प्शन कहा जाता है। और एब्जॉर्प्शन में क्या होता है? एब्जॉर्प्शन में क्या होगा? एब्जॉर्प्शन में पूरा का पूरा जो होगा, एब्जॉर्प्शन में क्या होगा? एब्जॉर्प्शन में पूरे के पूरे मॉलिक्यूल में जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा। तो एब्जॉर्प्शन को होगा इन टोटल होगा, एड्सॉर्प्शन होगा सिर्फ सरफेस पे। तो अब हम इसका डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Accumulation of molecule species at the surface rather than in bulk of a solid. अगर बल्क ऑफ द सॉलिड में पूरे के पूरे में काम कर रहा है तो एब्जॉर्प्शन होगा, अगर सिर्फ सरफेस के ऊपर कोई दूसरा केमिकल आके उसके साथ अटैच हो जाता है तो उसे एड्सॉर्प्शन कहा जाता है। तो जो मॉलिक्यूल, जो मॉलिक्यूलर स्पीशी और सब्सटेंस जो कंसंट्रेट करते हैं या एक्यूमुलेट होते हैं उनको कहा जाता है एड्सॉर्बेट। एड्सॉर्बेट। और जो जिसके ऊपर वो चिपकते हैं जाके उसे कहेंगे हम एडजॉर्बेंट। मतलब एक एडजॉर्बेंट क्या होगा, अगर ये जो है इसमें आप देखेंगे तो ये एडजॉर्बेंट है, एडजॉर्बेंट, और ये क्या है, ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, एडजॉर्बेट हैं, ये एडजॉर्बेट हैं, ठीक है। कंफ्यूजन कोई नहीं है आपको, एडजॉर्बेट एंड एडजॉर्बेंट। तो एडजॉर्बेंट क्या होगा, जो कि वो मीडियम प्रोवाइड कर रहा है, जो सरफेस प्रोवाइड कर रहा है, और चिपक के जो उसके ऊपर आके स्टिक कर गया वो है एडजॉर्बेट, राइट, उसमें दिखाया गया। तो एब्जॉर्प्शन जो है क्या है, ये एक सरफेस फिनोमेना, ये पूरे के पूरे मॉलिक्यूल में नहीं हो रहा है, ये सरफेस पे हो रहा है। तो जो सॉलिड्स होते हैं, कौन-कौन से सॉलिड जो है वो हमें एड्सॉर्प्शन शो करते हैं, सॉलिड जैसे चारकोल हो गया, सिलिका जेल हो गया, एल्यूमिना जेल हो गया, क्ले हो गया, ये सारे के सारे जो केमिकल्स हैं ये सारे के सारे शो करते हैं फिनोमिना एड्सॉर्प्शन का। तो इसके ऊपर ये काम करते हैं, इनके बहुत सारे यूजेस हैं। इस चैप्टर का अप्लाइड पार्ट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ और सिर्फ अंडरस्टैंडिंग वाला पार्ट ही नहीं, जो इसका अप्लाइड पोर्शन है उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। इनका बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं एड्सॉर्बेंट्स। डीजॉर्प्शन फिर क्या होता है, डीजॉर्प्शन एक दूसरा फिनोमिना है, उसमें क्या होगा, जो ये चिपक गए हैं एड्सॉर्बेट्स आकर उनको रिमूव कर दिया जाएगा, तो उसे हम कहेंगे डीजॉर्प्शन। तो डीजॉर्प्शन एड्सॉर्प्शन का ऑपोजिट है। एड्सॉर्प्शन में क्या होगा, सरफेस पे आके स्टिक कर रहा है दूसरा केमिकल, और डीजॉर्प्शन में उसको हटा दिया जा रहा है, राइट, सिंपल सा है। इस वाले चार्ट को आप ध्यान से पढ़ लीजिए, पूरे चार्ट को। एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन के बीच में इसमें डिफरेंस बताया गया है। तो एब्जॉर्प्शन को अगर आप देखते हैं, डिफरेंस आपको मालूम है। एब्जॉर्प्शन अगर आप देखते हैं तो वो क्या है, बल्क फिनोमिना है, पूरे एटम्स जो हैं उसके अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं। एड्सॉर्प्शन क्या है, सिर्फ एक सरफेस फिनोमिना है। ये बल्क फिनोमिना, सरफेस फिनोमिना, ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है, ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। मतलब एब्जॉर्प्शन करने के लिए आपको एनर्जी हीट सप्लाई करनी पड़ेगी, बट एड्सॉर्प्शन जब होती है तो हीट रिलीज होती है, एक्सोथर्मिक है। Same material, it is same throughout the material. मतलब अगर आप एब्जॉर्प्शन में देखेंगे तो अगर मान लीजिए इतना बड़ा है तो उसके बीच में से कोई पीस कट करेंगे तो वहाँ पे भी सेम होगा, बट एड्सॉर्प्शन के केस में क्या होगा, अंदर जीरो होगा और यहाँ पर होगा सारा, सरफेस के ऊपर ही आपको एड्सॉर्प्शन नजर आएगा। ये टेम्परेचर से अफेक्ट नहीं होता, एब्जॉर्प्शन का टेम्परेचर से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एड्सॉर्प्शन के केस में क्या होगा, टेम्परेचर से अफेक्ट होता है, राइट। तो ये दोनों में डिफरेंस है, ये इसमें दिखाया गया है डायग्रामेटिकली। एड्सॉर्प्शन क्या हो रहा है, सरफेस पे स्टिक हो रहा है, एब्जॉर्प्शन क्या हो रहा है, पूरा अंदर भी पेनिट्रेट कर रहा है मॉलिक्यूल्स। यू कैन सी, ये देखिए ये पूरा पेनिट्रेशन हो रहा है। तो अगर एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दोनों हो रहा है किसी प्रोसेस में तो उसको सॉर्प्शन कहा जाता है, ये भी एक फैक्ट है। सॉर्प्शन क्या होता है, सॉर्प्शन एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दोनों चीजें साथ-साथ हो रही है। ऐसे भी केमिकल्स होते हैं जिसमें एब्जॉर्प्शन भी हो रही है, एड्सॉर्प्शन भी हो रही है, तो उसे सॉर्प्शन कहा जाएगा।
Next is types of absorption, adsorption. तो एड्सॉर्प्शन जो है वो कितने तरीके का हो सकता है? दो तरीके का हो सकता है, फिजिकल एड्सॉर्प्शन हो सकता है और केमिकल एड्सॉर्प्शन होता है। तो फिजिकल एड्सॉर्प्शन में क्या हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ फिजिकली वो अटैच हो रहा है दूसरा केमिकल आके, बट केमिकल एड्सॉर्प्शन में वो एक केमिकल बॉन्ड बना लेगा। यही दोनों में डिफरेंस है। तो फिजिकल एड्सॉर्प्शन में क्या होगा, वीक फोर्सेज इन्वॉल्व होंगी, जैसे कि वंडरवॉल फोर्सेज। जब हमने मॉलिक्यूल्स के बारे में, के फोर्सेज और बॉन्ड्स के बारे में पढ़ा था तो हमने दो तरीके के बॉन्ड्स पढ़े थे, एक थे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स और एक थे वीक बॉन्ड। स्ट्रॉन्ग बॉन्ड के अंदर आते थे ionic bond, covalent bond etcetera, ठीक है। और इसके अंदर में आते थे वीक बॉन्ड्स में आते थे वंडरवॉल फोर्सेस, ये सब फोर्सेस आती थी। तो इसमें क्या हो रहा है, फिजिकल एड्सॉर्प्शन में क्या है, सिर्फ वीक वंडरवॉल फोर्सेस जो है वो इन्वॉल्व है, उसके थ्रू दूसरा मॉलिक्यूल आके अटैच हो गया है। बट केमिकल एड्सॉर्प्शन के केस में क्या होगा, वो बॉन्ड्स बनाएगा, केमिकल बॉन्ड बना लेगा, वो जो दूसरा वाला जो केमिकल आके स्टिक हुआ है वो केमिकल बॉन्ड बना लेगा एड्सॉर्बेंट के साथ, एड्सॉर्बेट, एड्सॉर्बेंट के साथ, जो एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट के बीच में एक केमिकल बॉन्डिंग हो जाएगी। तो ये एड्सॉर्बेंट है, ये एड्सॉर्बेंट है, कहाँ है, ये रहा। आई एम सॉरी, ये मेरा पेन ठीक से काम नहीं कर रहा है। यस, एड्सॉर्बेंट, ये एड्सॉर्बेंट है, ये एड्सॉर्बेट है, तो ये इसके साथ में केमिकल बॉन्डिंग बना लेगा। ओके, तो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं, ये टाइप्स ऑफ एड्सॉर्प्शन आप समझ गए, दो तरीके का है, ये सिंपल सा टॉपिक था। अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन पार्ट ऑफ एड्सॉर्प्शन। तो एड्सॉर्प्शन का एप्लीकेशन हम अपने डे टू डे यूज में या माइंस में या इंडस्ट्रीज में कैसे यूज करते हैं, तो इसको अब आप ध्यान से समझ लीजिए। अगर आपने इसी वक्त समझ लिया नेक्स्ट पाँच मिनट में, तो आपको दोबारा रिवाइज भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको हमेशा याद रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहला है इसका प्रोडक्शन ऑफ हाई वैक्यूम। ये कैसे करते हैं, हाई वैक्यूम कैसे प्रोड्यूस होता है? अब आप देखिए, आपने एक कमरे के अंदर वैक्यूम क्रिएट कर दिया, बट आपको बहुत ज़्यादा हाई वैक्यूम क्रिएट करना है, तो आप क्या करेंगे कि एड्सॉर्बेंट, एड्सॉर्बेंट जो होगा उसको यूज़ करेंगे, जैसे कि चारकोल। चारकोल को आपने यूज़ किया तो चारकोल क्या करेगा, बची कुची जो भी गैसेस थी उस रूम के अंदर या उस चेम्बर के अंदर उसको भी एब्जॉर्ब कर लेगा, और जो वो बची कुची गैसेस थी वो भी उसमें एब्जॉर्ब हो जाएंगी, तो हाई वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। तो अगर केमिकली, अ, मतलब लेबॉर्ट्रीज़ में या किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे बिल्कुल भी, अ, कुछ मीडियम नहीं प्रेजेंट होना चाहिए, हाई वैक्यूम क्रिएट करने के लिए चारकोल जैसे एड्सॉर्बेंट्स का यूज़ किया जाता है, जो कि जितनी भी गैसेस बची होंगी अंदर उसको भी यूज़ कर ले। फिर दूसरा यूज़ है गैस मास्क। अब गैस मास्क कहाँ पे यूज़ किए जाते हैं? बहुत सारे, बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ में, माइनिंग के केस में, जहाँ पे भी केमिकली बहुत हार्मफुल टाइप की गैसेस रिलीज़ हो रही हैं, तो वहाँ पे जो नॉर्मल मास्क है वो काम नहीं करेगा। नॉर्मल मास्क से क्या होगा, वो गैसेस तो एंटर कर जाएंगी, तो वहाँ पे क्या किया जाता है, मास्क के बीच में एड्सॉर्बेंट जो है पार्टिकल्स लगा दिए जाएंगे, तो वो क्या करेंगे, वो किसी भी तरीके का केमिकल आएगा उसको यहाँ पे ट्रैप कर लेंगे, उस तरीके के केमिकल को जो कि उसके लिए, अ, जो उसको एब्जॉर्ब कर सकता है, जो पॉइजनस गैसेज हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और अंदर जो है वो जो पर्सन है उस एरिया में काम कर पाएगा। तो जो गैस मास्क बनते हैं उसके अंदर एड्सॉर्बेंट, एड्सॉर्प्शन वाले फिनोमिना का यूज़ किया जाता है। कंट्रोल ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी कैसे कंट्रोल की जाती है? सिलिका और एल्यूमिना जो जेल होगा, जो सिलिका और एल्यूमिनियम के जो जेल्स होते हैं, आपने देखा होगा जब कोई आप बैग्स खरीदते हैं या कोई एक्सपेंसिव चीज़ें खरीदते हैं तो आपको छोटे छोटे उस बैग के बीच में छोटे छोटे से पाउच डले हुए मिलते हैं बॉटल्स के अंदर। कैसे वो क्या करते हैं, छोटे से पाउच को आप खोल के देखेंगे तो उसके अंदर आपको गोलियाँ मिलेंगी छोटी छोटी ट्रांसपेरेंट। वो क्या है? वो सिलिका या एल्यूमिनियम की जेल की गोलियाँ हैं। वो क्या कर रही हैं, अगर कोई भी ह्यूमिडिटी होगी वो उसको एब्जॉर्ब कर लेंगी, मॉइस्चर को। मॉइस्चर क्या करता है, जब भी आपको किसी भी बैक्टीरिया की, फंगस, वायरस की ग्रोथ चाहिए तो उसकी ग्रोथ कहाँ पे होती है, उसको टेम्परेचर मिलना चाहिए और मॉइस्चर मिलना चाहिए। तो टेम्परेचर और मॉइस्चर जब दोनों कंबाइन होते हैं तब उस चीज़ की ग्रोथ हो पाती है। कोई भी एक चीज़ नहीं रहेगी तो ग्रोथ नहीं होगी। तो एक चीज़ क्या है, ह्यूमिडिटी। तो ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करने के लिए सिलिका और एल्यूमिनियम जेल यूज़ किया जाता है ऐसे चीज़ों में जिनको हमें ड्राई रखना है, right. Removal of colouring matter from solution. Solution में अगर कोई कलरिंग मैटर है तो उसको उसमें जो है एब्जॉर्बेंट मटेरियल का यूज़ किया जाएगा ताकि वो उसको एब्जॉर्ब कर ले। सेपरेशन ऑफ इनर्ट गैसेस, अब ये कैसे करेंगे, तो इसमें क्या होता है, due to difference in degree of adsorption, अलग अलग तरीके लेवल पे डिग्री वो एब्जॉर्ब होती हैं gases by charcoal. A mixture of noble gas can be separated by absorption on account of charcoal at different temperature. हमने पढ़ा था एब्जॉर्प्शन जो है टेम्परेचर रिलेटेड है। मान लीजिए हो सकता है 10 डिग्री सेल्सियस पर कोई एक गैस एब्जॉर्ब होती है, एब्जॉर्ब होती है, और 20 डिग्री सेल्सियस पे दूसरी होती है, तो 10 डिग्री सेल्सियस पहले टेम्परेचर मेंटेन किया जाएगा और एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन में वो जो गैस रिलीज होगी, मतलब उसके साथ एब्जॉर्ब हो गई, चिपक गई, तो उसको अलग कर लेंगे। फिर 20 डिग्री करेंगे, जो बाकी की बची हुई गैस है 20 डिग्री पे एब्जॉर्ब हो जाएगी उसी, उसी मटेरियल के साथ, right. In curing disease, disease में कैसे क्योर करने के लिए यूज़ होगा, दवाइयाँ जो होती हैं उसके अंदर एब्जॉर्बेंट मटीरियल होता है। आपने देखा होगा बहुत ही कॉमन एक यूज़ है जिसमें कि चारकोल मास्क आजकल आ रहे हैं, charcoal face pack, you know, तो फेस आप अपनी स्किन पे या चारकोल बॉडी स्क्रब, इस टाइप की चीज़ें आ रही है, फेस वॉश, उसमें क्या हो रहा है, वो चारकोल क्या कर रहा है, अब आप यहाँ पे समझिए, चारकोल जो है एड्जॉर्प्शन का काम करता है। एड्जॉर्प्शन में क्या करेगा वो, जितनी भी आपकी स्किन के अंदर गंदगी है उसको अपने साथ स्टिक करके उसको आपकी स्किन से रिमूव कर देगा, तो उस तरीके से वो काम करता है। इसी तरीके से अगर आप उसको खा भी लेते हैं, कुछ ऐसी टैबलेट्स में एड्जॉर्प्शन मटेरियल डाले जाएंगे तो आपके गट के अंदर, जीआईटी के अंदर कोई भी हार्मफुल बैक्टीरिया, वायरस या कोई और सब्सटेंसेस पड़े हुए हैं वो उसमें एड्जॉर्ब होके शरीर से बाहर निकल जाते हैं। इस तरीके से उसका यूज़ होता है। इस वाले चार्ट में आप देखिए, इसमें जो है ये चार्ट जो है देखिए, ये पूरा का पूरा NCERT का चार्ट है, एज इट इज़ उठाया गया है। इसी चार्ट से बिहार पीसीएस ने लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा है, जिसमें कि क्या दिया गया था, इन्वर्टेज एंजाइम दिया गया था, उसमें जाइमेज एंजाइम दिया गया था, डायस्टेज एंजाइम दिया गया था। तो उसमें से पूछा गया था ग्लूकोज से एथाइल अल्कोहल कैसे बनता है, कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व है, तो जाइमेज। तो ये पूरा का पूरा चार्ट उठा लिया उन्होंने। आपको मैं बहुत खास एक बात बता देती हूँ, अभी क्या हो गया है, पहले जो छोटी क्लासेस की NCERTs होती थी साइंस में क्या होता था, छोटी क्लासेस छः सिक्स सेवन से अभी भी उठा रहे हैं वहाँ से क्वेश्चन, सिक्स सेवन की NCERT से सीधा क्वेश्चन को पिक किया जाता था।
बट पिछले कुछ समय से मैं नोटिस कर रही हूँ कि अब जो स्टेट पीसीएस जो होते हैं वो वहाँ से इलेवन ट्वेल्थ की NCERT पे भी स्विच कर गए हैं। इसीलिए मेरा यही पर्पस था इलेवन ट्वेल्थ की NCERT का आपको पढ़ाने का। जो जो क्वेश्चन इसमें से पॉसिबल बन सकते हैं वो आप यहाँ से ज़रूर पढ़ लीजिए। सबसे ज़रूरी होता है ये जो चार्ट्स दिए गए होते हैं ना, ये चार्ट मैंने एज इट इज़ NCERT से उठाया है, उसको आपको ज़रूर पढ़ लेना है। तो आपको ये रट लीजिए। इन्वर्टेज एंजाइम क्या करता है, सुक्रोज से ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्जन करता है। सुक्रोज क्या है, सुक्रोज एक डाइसेक्राइड है। हम नेक्स्ट चैप्टर में इसकी भी बात करेंगे, मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड, पॉलीसेक्राइड्स क्या होते हैं, पहले छोटी क्लास में भी हम बात कर चुके हैं। तो सुक्रोज क्या है, ये एक डाइसेक्राइड है, सुक्रोज से ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्जन कर देता है इन्वर्टेज। जाइमेज कर देता है ग्लूकोज से एथाइल अल्कोहल में, जो सवाल पूछा गया था बिहार पीसीएस में। डायस, डायस्टेज क्या करता है, स्टार्च से माल्टोज में कन्वर्जन करता है। माल्टेज क्या करता है, माल्टोज से ग्लूकोज, यूरिएज यूरिया से ammonia and carbon dioxide, pepsin protein से अमाइनो एसिड में। तो this chart you have to learn. Next chapter है जिसमें हम सॉल्यूशंस के बारे में मतलब बात करेंगे, तो वो है उसमें हम बात कर रहे हैं कोलॉइड्स के बारे में। तो कोलॉइड्स क्या होते हैं, दो तरीके के, अभी तक हम सॉल्यूशंस के बारे में पढ़ चुके हैं। तो सॉल्यूशंस क्या होते थे, सॉल्यूशन और कोलॉइड में यही फर्क होता है कि सॉल्यूशंस जो थे वो क्या थे, होमोजीनस मिक्सचर थे। होमोजीनस मिक्सचर का क्या मतलब है, कहीं से भी आप अगर एक मिक्सचर दिया गया तो उसकी कहीं से भी, उसकी तली से उठाइए, उसकी सरफेस से उठाइए, उसके बीच में से उठाइए, निकालेंगे अगर लिक्विड को तो उसकी कॉम्पोजिशन हमेशा सेम आएगी। लेकिन कोलॉइड के केस में क्या होगा, सरफेस पे अलग आएगी, नीचे से अलग आएगी, अलग अलग। तो कोलॉइड्स और सॉल्यूशन में यही डिफरेंस है कि सॉल्यूशंस होमोजेनस मिक्सचर्स होते हैं, कोलॉइड्स हीट्रोजीनस मिक्सचर्स होते हैं। सबसे पहला डिफरेंस। तो कोलॉइड क्या है, डेफिनेशन में भी वही दिया गया है। कोलॉइड जो है एक हीट्रोजीनस, तो कोलॉइड क्या है, एक हीट्रोजीनस मिक्सचर है, सिस्टम है, जिसमें एक सब्सटेंस जो है इज डिस्पर्स्ड, जिसको डिस्पर्स्ड फेज कहा जाता है, and a very fine particles in another substance called dispersion medium. तो डिस्पर्जन मीडियम क्या होता है, सॉल्वेंट होता है, और ये क्या होता है, सॉल्यूट होता है। अगर हम सॉल्यूशन की बात करते हैं तो सॉल्वेंट क्या है, डिस्पर्जन मीडियम है, सॉल्यूट क्या है, डिस्पर्स्ड फेज है। जो असेंशियल डिफरेंस है सॉल्यूशन और कोलॉइड के बीच में, उनके पार्टिकल साइज पर होता है। सबसे पहला डिफरेंस जो होता है, क्यों ऐसा होता है कि वो पूरी तरीके से मिक्स नहीं होता, पार्टिकल साइज। तो पार्टिकल साइज सॉल्यूशन के केस में छोटा होता है और कोलॉइड्स के केस में बड़ा पार्टिकल साइज होता है। इसी की वजह से कंप्लीट मिक्सिंग नहीं हो पाती है। सॉल्यूशन में क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आयन और स्मॉल मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, इसमें भी आयन स्मॉल स्मॉल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, बट उनका पार्टिकल साइज थोड़ा सा बड़ा होगा। जो प्रोसेस है, अगर आप कोलॉइड को रख देंगे तो उसमें क्या होगा, उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स थे वो नीचे बैठ जाएंगे, पानी की तल मतलब सॉल्यूशन की तलहटी के ऊपर बैठ जाएंगे। तो इसको क्या कहते हैं हम, इस प्रोसेस को हम कहते हैं सेडिमेंटेशन, कोगुलेशन, प्रेसिपिटेशन। कोगुलेशन और प्रेसिपिटेशन हम इसको कहते हैं। यहाँ पे सेडिमेंट जो है नीचे सेटल हो जाते हैं, तो इसको प्रेसिपिटेशन कहा जाता है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ कोलॉइडल सिस्टम क्या-क्या हो सकते हैं। अभी हमने बात किया कोलॉइड के अंदर दो चीजें हैं, एक क्या है डिस्पर्स फेज है, दूसरा क्या है डिस्पर्जन मीडियम है। डिस्पर्जन मीडियम मतलब सॉल्वेंट, एक सॉल्यूट है एक सॉल्वेंट है। तो जो सॉल्यूट है वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। सिमिलरली सॉल्वेंट जो है वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। अगेन ये जो चार्ट है मैंने फिर से NCERT से उठाया है, मैं फिर से वही कह रही हूँ, ये 5 स्टार वाला चार्ट है, 5 स्टार चार्ट, इसको आपको रट लेना है, इसको अच्छे से रट लीजिए। इस चार्ट में से आपको पॉसिबल क्वेश्चन मिलेंगे। आपको क्या पूछा जा सकता है, आपसे सबसे पहली बात पूछा जा सकता है घी क्या होता है, मिल्क क्या होता है, कोलॉइड है क्या है। तो सबसे पहली बात है ये सारे कोलॉइड हैं। अभी देखिए सबके एग्जाम्पल आएंगे, किसमें क्या डिस्पर्स हो रहा है आप समझ लीजिए। एक बार आपके इस हेड में बैठ गया तो आपको दोबारा से रटने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप ये देखिए सॉलिड के अंदर सॉलिड सस्पेंडेड है, डिस्पर्स फेज भी सॉलिड, पहला कैटेगरी, पहला कैटेगरी पे आ जाइए। ये देखिए फर्स्ट कैटेगरी, डिस्पर्स फेज भी सॉलिड, डिस्पर्जन मीडियम भी सॉलिड, और टाइप ऑफ कोलॉइड कैसे बनेगा, ऑब्वियसली सॉलिड सोल बनेगा। उसमें क्या होगा, इसका एग्जाम्पल क्या है, coloured glasses and gemstones. Gemstones होते हैं ना, देखिए लोग रंग बिरंगे जेमस्टोन्स की रिंग बना के पहने होते हैं, वही है जेमस्टोन्स। वो जो जेमस्टोन्स है वो क्या है, जेमस्टोन्स एक कोलॉइड है। आगे से आपको कभी ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन मिले इस तरीके से भी मिल सकता है, जेमस्टोन हो सकता है, पेंट हो सकता है, स्मोक हो सकता है, और क्या हो सकता है बीच में से आइसक्रीम। ये सब के बीच में कॉमन क्या है, मतलब ये चारों क्या है एक ही कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। हाँ एक ही कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और वो कैटेगरी है कोलॉइड्स। तो ये आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, which one of which of the following is a colloid. तो सबके सब कोलॉइड हैं जिनके मैंने नाम लिए अभी। तो इस चार्ट को बहुत ध्यान से पढ़ लेना। सेकेंड कैटेगरी क्या है, सेकेंड कैटेगरी के अंदर सॉलिड है। सेकेंड कैटेगरी देखिए, सॉलिड जो है सस्पेंडेड है लिक्विड के बीच में, उसमें क्या आएगा, सेल फ्लूइड्स आ गए, सॉलिड सस्पेंडेड है मतलब पेंट हो गए, लिक्विड था उसके बीच में आपने छोटे छोटे सॉलिड पार्टिकल्स डाले तो पेंट हो गया, सेल फ्लूइड्स हो गए। सो फिर थर्ड कैटेगरी है सॉलिड सस्पेंडेड है गैस के बीच में, गैस है स्मोक, उसके बीच में छोटे छोटे सॉलिड पार्टिकल सस्पेंडेड है। और डस्ट में क्या है, एयर है, उसके बीच में छोटे छोटे डस्ट के पार्टिकल सस्पेंडेड है। फिर नेक्स्ट कैटेगरी क्या है, लिक्विड है सस्पेंडेड सॉलिड के बीच में, सॉलिड के बीच में लिक्विड है, तो उसका एग्जाम्पल क्या है, चीज, बटर, जेलीज, मतलब सॉलिड मीडियम था उसके बीच में थोड़ा थोड़ा लिक्विड आ गया। फिर लिक्विड के बीच में लिक्विड, मिल्क, हेयर क्रीम। फिर गैस के बीच में liquid, fog, mist, clouds. Clouds क्या होते हैं, एयर होती है, उसके अंदर वाटर ड्रॉपलेट्स आ जाती हैं छोटी छोटी, तो उसको हम क्या कहते हैं, क्लाउड्स कह देते हैं। मिस्ट अगर और फॉग के केस में क्या डिफरेंस है, वो वाटर ड्रॉपलेट बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं, अगर वो बहुत थोड़ी सी बड़ी हो जाए तो रेन बन जाती है वो। फिर गैस है सस्पेंडेड सॉलिड के बीच में, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। इसमें क्या आएगा? फॉर्म, रबड़, प्यूमिस्टोन। फिर गैस है लिक्विड के बीच में सस्पेंडेड, तो उसके अंदर क्या होगा? फ्रॉथ। जो आप अपनी कॉफ़ी पीते हैं ना, कॉफ़ी के बीच में जो आपको झाग दिखाई देता है, that froth. Whipped cream, cream को आप विप करते हैं केक बनाने के लिए। सोप लेदर, जब सोप से आप हैंड वॉश करते हैं तो वो सैप सोप के अंदर वो जो झाग बन जाता है, वो क्या है? वो झाग, वो झाग है गैस के, गैस जो है वो सस्पेंडेड है लिक्विड के बीच में। तो ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं? ये सब एग्जाम्पल्स हैं कोलॉइड्स के। तो ये जो चार्ट है, ये फाइव स्टार चार्ट है, इसको आप ज़रूर ज़रूर रट्टे मार लो। रट्टे मारने की भी ज़रूरत नहीं है, समझा दिया मैंने आपको, तो एक बार ध्यान से दोबारा पढ़ लेना तो आपको याद रहेगा। आपको जब भी ये सारे पार्टिकल्स दिए जाएंगे तो आप समझ जाओगे ये क्या है। फिर एक और कंसेप्ट है जिसको हम कहते हैं टिंडल इफेक्ट। टिंडल इफेक्ट क्या होता है? देखो टिंडल इफेक्ट जो होता है ना, टिंडल इफेक्ट से हम चेक करते हैं कि कोई कोलॉइडल है या सॉल्यूशन है। कोई एक लिक्विड हमें दिया गया होता है, उससे हम पता लगाते हैं कि ये ट्रू सॉल्यूशन है या एक कोलॉइडल सॉल्यूशन है। तो ट्रू सॉल्यूशन है या कोलॉइडल सॉल्यूशन है, इसके बारे में हमें पता लगता है टिंडल इफेक्ट से। कैसे, क्या होता है इसमें होगा टिंडल इफेक्ट में, अगर आप ट्रू सॉल्यूशन है तो वो लाइट को अपने में से पास करने देगा, अगर आप टॉर्च से लाइट डालेंगे। अगर वो लाइट स्कैटर हो रही है तो वो क्या है, वो एक कोलाइडल सॉल्यूशन है। क्यों ऐसा हो रहा है, अब आप समझ सकते हैं, पार्टिकल साइज बड़ा है तो पूरी तरह से मिक्सिंग नहीं हुए। जब पूरी तरह से मिक्सिंग ना होने की वजह से क्या हो रहा है, वो जो पार्टिकल्स इसके बीच में पड़े रहेंगे वो स्कैटर कर देंगे लाइट को। अगर वो पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा तो कोई पार्टिकल इसमें स्कैटर करने के लिए होगा नहीं, through and through light pass करेगी, यहाँ से आपने डाली और यहाँ से बाहर निकल जाएगी। तो उससे क्या पता चलेगा आपको कि ट्रू सॉल्यूशन है। अगर लाइट स्कैटर कर रही है तो कोलॉइडल सॉल्यूशन है। अब हम बात करेंगे, नेक्स्ट टॉपिक है इमल्जन्स के बारे में। अब इमल्जन्स क्या होते हैं? इमल्जन्स वो मिक्सचर्स हैं जिसके अंदर कोलॉइडल मिक्सचर्स हैं स्पेशली, जिसके अंदर लिक्विड लिक्विड कोलॉइडल सिस्टम है, मतलब लिक्विड सस्पेंडेड है लिक्विड के बीच में ही। जो हमने लिक्विड लिक्विड वाला पढ़ा था वो वाला जो सॉल्यूशन है उसको हम कोलॉइडल सिस्टम है, उसको हम कहते हैं emulsions. Dispersion of finely divided droplets in another liquid, एक ड्रॉपलेट्स होंगी दूसरे लिक्विड के बीच में सस्पेंडेड होंगी, ऑयल के बीच में वाटर या वाटर के बीच में ऑयल, ठीक है, वो दोनों क्या हैं, वो इमल्शंस हैं। अगर मिक्सचर होगा, if the mixture of two miscible और partially miscible liquid is shaken, the coarse dispersion of one liquid in the other is obtained which is called emulsion. Emulsion कैसे बन रहा है? एक लिक्विड जो दूसरे लिक्विड में पूरी तरह से मिक्स नहीं होता या तो पार्शली मिक्स होता है, जब हम उसको जोर जोर से हिला देंगे तो इमल्जन बन जाएगा। ये आपने देखा होगा, सर्दियों में आपने देखा होगा जब आप ऑयल अपने बॉडी पे अप्लाई करते हैं तो उसके बीच थोड़ा सा पानी चला जाता है तो वो इमल्जन बन जाता है। सिमिलरली आप जब कुकिंग कर रहे होते हैं उस टाइम पे गलती से कभी-कभी ऑयल के बीच में वाटर चला जाता है, फिर भी इमल्जन बन जाता है। तो ये सारे एग्जाम्पल जो आप अपने डे टू डे लाइफ से देखते हैं। और दूसरे क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, लिक्विड के बीच में लिक्विड सस्पेंडेड है, मिल्क हो सकता है, बटर हो सकता है, क्रीम्स हो सकती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने, अगर हम चारों तरफ देखते हैं तो हमें किस तरीके से कोलॉइड्स दिखाई देते हैं, उसके एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें से बहुत सारे सवाल बनते हैं हमेशा। ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग अब टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहली बात हम पढ़ने जा रहे हैं कि ब्लू कलर क्यों होता है स्काई का। अब स्काई में क्या है, स्काई में हम समझ गए कि कोलॉइड है, क्या हो रहा है इसके बीच में एयर पड़ी हुई है, एयर के बीच में छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स भी पड़े हुए हैं और वाटर की ड्रॉपलेट्स भी हैं, तो बादल बन गए। अब हम बात कर रहे हैं कि जब हमें स्काई दिखाई देता है वो ब्लू कलर का हमें दिखाई देता है जब हम नीचे से देखते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जब हम देख रहे हैं स्काई को तो हमारे को बादल दिखाई देते हैं, बीच में बादल होते हैं, और उस बादल के अंदर क्या होता है, उसके अंदर डस्ट पार्टिकल भी सस्पेंडेड है और वाटर ड्रॉपलेट्स भी सस्पेंडेड है। वो दोनों क्या करते हैं, वो जो लाइट आ रही है उसमें से स्कैटर कर देते हैं ब्लू लाइट को। कौन सी लाइट स्कैटर हो रही है? ब्लू कलर की लाइट स्कैटर हो रही है, तो जिसकी वजह से हमको स्काई जो है कैसा दिखाई दे रहा है, स्काई इज ब्लू. नेक्स्ट हम बात करते हैं फॉग, मिस्ट एंड रेन की। जब लार्ज मास फॉग, मिस्ट और रेन की फॉर्मेशन कैसे होती है? बहुत बड़ा सा रेन, बहुत बड़ा सा बादल है जिसके बीच में क्या होता है, उसके बीच में वाटर की ड्रॉपलेट्स मतलब मॉइस्चर मौजूद होता है। अगर या तो टेम्परेचर घट जाए या फिर ह्यूमिडिटी बढ़ जाए तो क्या होगा, वो जो वाटर के जो ह्यूमिडिटी थी, जो एयर में था वाटर फॉर्म में, वेपर फॉर्म में, वो कंडेंस होना शुरू हो जाता है, फॉग और मिस्ट बन जाता है जब पार्टिकल साइज छोटा होता है। अगर वो और ज़्यादा पार्टिकल साइज बड़ा बन जाए तो वो रेन बन जाता है। इस टॉपिक के बारे में फॉग, मिस्ट और रेन के बीच में डिफरेंस हम ज्योग्राफी की NCERT में भी पढ़ेंगे। तो हम अपने चारों तरफ कोलॉइड्स की बात कर रहे हैं, तो हमने फॉग, मिस्ट और रेन के बारे में समझ लिया। तो फॉग, मिस्ट और रेन के बारे में जो है हम किसमें समझेंगे, ज्योग्राफी की NCERT में भी अच्छे से पढ़ने जा रहे हैं। हम क्लाउड्स के बारे में भी जानते हैं। क्लाउड्स क्या होते हैं, क्लाउड्स के बीच में एयर होता है, मतलब एयर होती है और एयर के बीच में सस्पेंडेड होती है मॉइस्चर एंड डस्ट पार्टिकल। अब हम बात करते हैं फूड आर्टिकल्स के बारे में। फूड आर्टिकल्स जैसे कि मिल्क, बटर, हलवा, आइसक्रीम, फ्रूट जूस, ये सब क्या है, ये भी एग्जाम्पल है कोलॉइड्स के। ये भी सब के सब कोलॉइड्स हैं। मिल्क, बटर, हलवा, आइसक्रीम, फ्रूट जूस, और भी आप नाम लीजिए, जेलीज, सबके सब जैम, ये सब के सब कोलॉइड्स हैं। फिर ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड भी एक कोलॉइड है जिसके अंदर प्लाज्मा के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स और अदर सेल्स सस्पेंडेड हैं। सॉइल जो है फर्टाइल सॉइल्स हैं, आर कोलॉइडल इन नेचर है। फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा, डेल्टा जब बनता है नदी, नदी जो है अपने साथ पानी के साथ सारे के सारे मिट्टी, पत्थर, कंकड़ सब कुछ लेके आ रही है, कोलॉइडल सॉल्यूशन है वो एक। जैसे ही ग्रेविटी कम हो जाती है तो वो सारा का सारा सेटल कर देती है उस टाइम पे जहाँ पे वो समुद्र से मिलने जा रही है, उस जगह पे वो सारे के सारे जो मिट्टी अपने साथ लेकर आ रही थी उसको सेटल कर देती है। तो वो भी एक एग्जाम्पल है कोलॉइड्स का, राइट। तो ये हमारी डे टू डे लाइफ में हमारे को, मतलब आपको जितनी चारों तरफ आप अपने देखेंगे आपको कोलॉइड्स के एग्जाम्पल मिलेंगे।
अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ कोलॉइड्स की, हम किस किस चीज़ में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो पहली एप्लीकेशन में आप देखिए इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेशन ऑफ स्मोक। जब भी आप कोई ऐसे इंडस्ट्रीज़ की बात करेंगे जहाँ से बहुत सारा धुआँ निकलता है, तो जिस जगह से धुआँ निकलता है वहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर लगा दिया जाता है। वो काम क्या करता है, स्मोक क्या होता है, स्मोक एक कोलॉइडल सॉल्यूशन है। कैसे, एयर के बीच में सॉलिड पार्टिकल सस्पेंडेड है, वो वाला मिक्सचर है, वो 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 वाला सिस्टम है। तो उसको हम क्या करेंगे, एक इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर एक मशीन के जैसा लगा होगा, वो जैसे ही वो वाला धुआँ निकलेगा तो वो उसमें से जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं उसको अपने पास कंडेंस करना शुरू कर देगा। तो स्मोक क्या है, कोलॉइडल पार्टिकल है, कार्बन आर्सेनिक कंपाउंड ये सब होता है। जैसे ही स्मोक बाहर निकलेगा उससे पहले चिमनी में क्या लगा दिया जाता है, इलेक्ट्रिकल प्रेसिपिटेटर, जो कि सारे के सारे जो पार्टिकल्स हैं उसको चेम्बर में ही इकट्ठा कर देता है और बाहर जो है क्लीन एयर को भेजता है। ठीक है, purification of drinking water, drinking water को प्यूरिफाई भी किया जा सकता है। ड्रिंकिंग वाटर में इम्प्योरिटीज़ हैं, मतलब लिक्विड के बीच में सॉलिड पार्टिकल्स या लिक्विड के बीच में डस्ट पार्टिकल्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं। तो हम क्या करते हैं, आपने बचपन में हमने किया है ना सबने, वो फिटकरी होती है जो एलम, उसको हम क्या करते थे, उसको हम पानी में मिक्स करते थे, तो थोड़ी देर में जो गंदा पानी होता था उसकी सारे इम्प्योरिटीज़ नीचे बैठ जाते थे और फिर उस पानी को छान लिया जाता था। तो ये हमने सबने एक्सपेरिमेंट भी किया है छोटे क्लासेस में, जिसने नहीं किया उसे भी पता होगा, फिटकरी नहीं किया तो अब कर लो, ठीक है। गंदा पानी लो, उसके अंदर फिटकरी का एक छोटा सा टुकड़ा लो, उसको मिक्स करो, तो क्या होगा, वो फिटकरी के साथ रिएक्शन करके जो भी गंदगी थी वो उसके साथ रिएक्शन करके नीचे सेटल हो जाएगी और उसको फिर आप छान लेना, आपको क्लियर वाटर मिल जाएगा। और फिटकरी को जब आप, जो लोग ट्रैवल करते हैं, जो ट्रैवलर्स होते हैं, वो अपने पास फिटकरी रखा करते थे पहले, किस लिए, अगर उनको कोई भी पानी मिले जो उनको लगता है कि साफ़ नहीं है तो वो उसको उसमें फिटकरी मिला दिया करते थे, उसको सेटल कर लेते थे। जब वॉर्स पे जाते थे, लड़ाइयाँ वगैरह होती थी, तो उसके बाद वो बड़े बड़े डब्बों में पानी भर के रखते थे और उसको फिर पी लिया करते थे पानी को, साफ़ पानी को। मेडिसिन्स जो है उसमें भी कोलॉइड्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे आप कोई लोशन बनाते हैं, बाम बनाते हैं, विक्स वेपोरब है, वो सारे के सारे क्या हैं, वो सारे के सारे कोलॉइडल सिस्टम्स है। और क्या होता है, टैनिंग, वो जो आप लेदर की जैकेट्स और लेदर के बैग्स वगैरह यूज़ करते हो ना आप सब लोग, वो जो लेदर है उसकी जो टैनिंग की जाती है, वो जो स्किन निकलती है एनिमल्स की, उसको जो अलग अलग कलर में टैन किया जाता है, वो सब भी जो है कोलॉइडल सिस्टम वाला, ये जो कोलॉइडल सिस्टम होता है उसी के थ्रू ये सारा काम किया जाता है। ये आप पढ़ लेना, ये पूरा ये वाला आप, ये वाला जो है पढ़ लेना आप पूरा। फिर एक सोप का जो डिटर्जेंट का जो क्लीनिंग एक्शन होता है, वो भी जो सोप्स होती हैं उसके दो एंड्स होते हैं, एक हाइड्रोफिलिक एंड होता है, एक हाइड्रोफोबिक एंड होता है। तो जो हाइड्रोफोबिक जो वाटर से डरता है, वाटर रिपेलेंट, वो जो होता है गंदगी के साथ चिपक जाता है, हाइड्रोफिलिक वाटर के साथ एक्ट करता है और जब पानी डालोगे तो वो वॉश अवे हो जाता है।
फोटोग्राफिक प्लेट्स एंड फिल्म, जो फोटोग्राफी में प्लेट्स और फिल्म्स यूज़ की जाती हैं उनके ऊपर जो इमल्जन होता है, सिल्वर जो ब्रोमाइड होगा जिलेटिन के साथ उसका जो मिक्सचर बना के उसको चिपकाया जाता है, वो भी एक कोलॉइडल सिस्टम ही है। रबर इंडस्ट्री में कैसे यूज़ किया जाता है, colloidal solution of the rubber particles जो नेगेटिवली चार्ज होता है, तो rubber is obtain by coagulation of latex. तो कोगुलेशन मेथड हम यूज़ करते हैं, वो सेटल हो जाता है नीचे और उसको हम निकाल लेते हैं। इंडस्ट्रीज़ में पेंट बनाना, इंक बनाना, सिंथेटिक डाइज, ग्रेफाइट, लुब्रिकेंट, ये सब कुछ बनाना कैसे, क्या सीमेंट, ये सब किस क्या यूज़ कर रहे हैं, ये सब के सब कोलॉइडल सिस्टम का ही यूज़ कर रहे हैं। तो दिस वॉज द चैप्टर। हमने चैप्टर नंबर तीन से लेके कितना पढ़ लिया, तीन चार पाँच, तीन चैप्टर्स हमने क्लास ट्वेल्व केमिस्ट्री के पढ़े हैं। इसमें से जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी हमने उन उन चीज़ों को टच किया है। आपको इस चैप्टर को देख के काफ़ी हद तक समझ में आ गया होगा कि आप लोगों के एग्जाम में जो लोग भी पुराने पेपर्स देखते हैं या फिर जो लोग एग्जाम में अपीयर पहले भी कर चुके हैं उनको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि स्टेट पीसीएस जो हैं वो NCERT से सीधे सीधे क्वेश्चंस उठाते हैं। यही बात का एम्फेसिस मैं बार बार अपने सभी लेक्चर्स में देती हूँ। NCERTs are very very important. कुछ लोग, कुछ लोगों को लगता है कि भाई क्या ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जी हाँ, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। So thank you so much, I hope you have understood this topic और आप जो है इससे जुड़े हुए सवालों को सॉल्व कर पाएंगे। अ, पढ़ते रहिए and best of luck for your preparation.